प्यारे बच्चों, नवांकुर के डिजी लेसन्स में आप सभी का स्वागत है। आज हम हिंदी विषय में अमीर खुसरो की पहेलियों के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, अमीर खुसरो खड़ी बोली के जनक थे, ऐसा कहा जाता है। उन्हें सितार, तबला और बजाना बहुत अच्छे से आता था। ये कवि, शायर, गायक गायक और संगीतकार भी थे। उन्हें खड़ी बोली का लोकप्रिय कवि माना जाता है और उन्हें कव्वाली का पितामह भी माना जाता है। उनका जन्म बारह सौ तिरपन में उत्तर प्रदेश के एटा में हुआ था और उनकी मृत्यु तेरह सौ पच्चीस को दिल्ली में हुई थी। वह बहुत बड़े कवि, शायर, गायक और संगीतकार थे और बहुत अच्छी पहेलियाँ बनाते थे। तो ये उन्हीं की पहेलियाँ हैं, आज हम उन्हीं की पहेलियों के बारे में पढ़ेंगे। और हाँ बच्चों, अमीर खुसरो का पूरा नाम भी तो था। उनका पूरा नाम था अब्दुल हसन यमीनुद्दीन अमीर खुसरो, है ना? तो इतना बड़ा ना नाम लेकर हम उनका, उनके बारे में सिर्फ अमीर खुसरो ही बोलते हैं। तो आज हम उन्हीं की पहेलियों के बारे में पढ़ते हैं। चलिए, अब ये पहेलियां हैं, इन्हें, इनका हमें उत्तर बताना है, ठीक है? तो चलिए, यहाँ लिखा हुआ है, कितने सारे बच्चों, बच्चे खड़े हुए हैं चित्र में और एक लड़की बीच में खड़ी हुई है, वह पहेलियां पूछ रही है बच्चों से और बच्चे उत्तर बता रहे हैं, ठीक है? अब उसने क्या पूछा? पहला है, धूप से वह पैदा हुए, छांव देख मुरझाए, एरी सखी मैं तुझसे पूछूं, हवा लगे मर जाए। तो वो गर्ल्स बोल रही, लड़की बोल रही है, बताओ बताओ क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ? तो बच्चों ने बोला पसीना। उसने कहा सही उत्तर। तो अब दूसरा है, अब दूसरी पहेली है, एक नार के हैं दो बालक, दोनों एक ही रंग, एक फिरे एक ठाड़ा रहे, फिर भी दोनों संग। बच्चों ने बोला चक्की के पाट। अब तीसरा है, आदि कटे तो सबको पाले, मध्य कटे तो सबको मारे, अंत कटे से सबको मीठा, खुसरो बा को आंखों दीठा। इसका उत्तर हुआ काजल। अब फिर है, एक कहानी मैं कहूँ, तू सुन ले मेरे पूत, बिना परों वह उड़ गया, बांध गले में सूत। इसका उत्तर हुआ पतंग।
पतंग को धागे से बांध कर उड़ा दिया जाता है तो बिना पंखों के पतंग उड़ जाती है। अब नीचे है, एक थाल मोती से भरा, सबके सिर पर औंधा धरा, चारों ओर वह थाल फिरे, मोती उससे एक न गिरे। इसका अर्थ हुआ आसमान या आकाश की उस आसमान में चाँद तारे लगे रहते हैं और उसको आसमान को थाली का रूप दे दिया, थाली की उपमा दे दी गई है और चाँद सितारों को मोती की उपमा दी गई है। तो इस तरह से यह आसमान हुआ। तो चलिए बच्चों, आगे अब हम इस पाठ के कुछ प्रश्न लिख दिए हमने, तो आपको ये कॉपी पर लिखना है। जैसे कौन सी चीज़ धूप में पैदा होती है पर छाँव में मर जाती है, कौन सी हुई बताइए? पसीना। ठीक है। अब दूसरा है, चक्की के पाट की तुलना किससे की गई है? चक्की के पाट की तुलना बताइए किससे की गई है? नारी के दो बालकों से। बिना पंखों के कौन उड़ सकता है? पतंग। अब आखिरी है, ला, लास्ट वाला है, आसमान के बारे में क्या क्या कहा गया है? तो आसमान के बारे में मोती से भरा थाल कहा गया है, है ना? मोती से भरा थाल ही है ना आसमान तो, ठीक है ना। चलिए अब आगे, अब यहाँ हमने यहाँ कुछ जोड़ियाँ दी गई हैं, अब इन्हें जोड़ियों को मिलाना भी है और सामने भी लिखना है, ठीक है। तो चलिए हमने ये जोड़ियाँ मिला दी हैं और सामने भी लिख दी हैं, तो आपको फेयर कॉपी पर लिखना है। जैसे ठाड़ा, खड़ा, पूत, पुत्र, औंधा, उल्टा, छाँव, छाया, दीठा, देखा, नार, नारी। तो इन प्रश्न उत्तरों को और जोड़ियों को आप अपनी फेयर कॉपी में लिखेंगे और याद भी करेंगे, ठीक है। चलिए आज का यह वीडियो यहीं समाप्त, आज समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।